Hello friends, welcome back to the quick support dot tech YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने laptop में या तो पीसी में कैसे flip clock screensaver का यूज़ कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में, जिससे कि आपका laptop या तो आपका पीसी देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो कैसे as a screen saver flip clock को यूज़ करना है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले जाना है आपको गूगल क्रोम पे और यहाँ पर आपको सर्च करना है फ्लीग्लो। जैसे ही आप सर्च करते हो सबसे पहला रिजल्ट आपको आ जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा रिव्यू दिखेगा और यहाँ पे साइड में आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मैक के लिए और एक विंडो के लिए। तो आप जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हो अपने अकॉर्डिंग आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे मैं विंडो का डाउनलोड कर लेता हूँ। तो जैसे ही हम डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन डाउनलोड होने लग जाती है। तो हमारे पास एक जिप फाइल डाउनलोड होती है, आपको उसे एक्सट्रैक्ट करना है। तो आपको जिप फाइल पर राइट क्लिक करना है और एक्सट्रैक्ट ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इतना सा क्लिक करते हो, यहाँ से आप इसके डायरेक्टरी चेंज कर सकते हो, या तो डायरेक्ट आप एक्सट्रैक्ट के बटन पर क्लिक करके इस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपके पास एक फोल्डर आएगा जिसमें कि आपके पास तीन फाइल आएगी। तो यहाँ पर आपके पास screensaver का एक फाइल आ जाएगी जिस पे आप double-click करते हो तो कुछ इस तरह से शो होता है। मतलब ये कि double-click करने पे आपको इस क्लॉक का एक रिव्यू दिखेगा। तो इसको अपने laptop या तो पीसी में इंस्टॉल कैसे करना है, तो यहाँ पर आपको इस क्लॉक पे राइट क्लिक करना है, देन आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपके पास एक पॉपअप आएगा जिसमें कि आप टाइम एडजस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे टाइम सेट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एक मिनट करके अप्लाई करके ओके कर देता हूँ। जस्ट हमें एक मिनट का वेट करना है और देखते हैं कि ये कैसे क्लॉक वर्क करती है। तो एक मिनट यहाँ पे पूरा हो चुका है और आप देख सकते हो कि ये flip clock कुछ इस तरह से आपके laptop पे शो होती है, जिसमें कि जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये फ्लिप होगा। तो ये देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है। तो बस यार आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक मार देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से मार देना। मैं मिलता हूँ आपसे अगले नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.